Hello everyone, so welcome back to another video. So guys, जैसे कि आप सबको पता है कि अब आपके पास लगभग एक दिन ही है, एक दिन से भी अब कम समय है जो आपका एग्जाम होने जा रहा है, आपकी मेहनत रंग लाने वाली है। सिंपली उसके लिए बहुत ही कम समय रह चुका है। तो आज गाइस एक बड़ी इंपॉर्टेंट डिस्कशन आपके साथ हम करने आए हैं related to your last minute tips, जिसमें मैं आपको बताऊंगा how you should avoid your negative marks. Guys आज की वीडियो को एंड तक जरूर देखना, हर एक पॉइंट को ध्यान में जरूर रखना। प्रॉपर्ली मैं अपना एक्सपीरियंस आपके शेयर करने वाला हूं, मैंने क्या-क्या चीज एक्सपीरियंस की है लाइफ में, क्या-क्या मैंने गलतियां की हैं, किस-किस चीज का बाद में पछतावा होता है एग्जाम देने के बाद। हर एक चीज बड़ी इंपॉर्टेंट जाने वाली है, तो ध्यान से सुनना गाइस। तो सबसे पहला पॉइंट, क्या आप सबने एडमिट कार्ड्स निकाल ली? फोन में है, कल पे कर नहीं रखना गाइस। जैसे ही वीडियो खत्म होती है आप सबको सजेस्ट है कि वीडियो खत्म होने के बाद ही साइबर कैफे जाओ, उधर से अपना प्रिंट आउट निकाल के अपने पास रख लो। फिर उसमें आपके की पॉइंट्स लिखे होंगे, की पॉइंट्स में इंस्ट्रक्शंस में लिखा होगा आपको क्या-क्या चीज की रिक्वायरमेंट है। I think so आपका एक रहेगा that is your black pen या ब्लू पेन होगा, उस पर देख लेना कौन सा पेन लिखा हुआ है, वैसे दोनों ही ले जाना। और खास तौर पे आपको मैं बता दूं that is आपने कौन सा लेके जाना है, आपका बॉल पेन। आप सबने बॉल पेन लेके जाना है, इस चीज का ध्यान रखना, ठीक है। बॉल पेन अपने साथ लेके जाना। उसके बाद आपका फोटोग्राफ होंगी जितनी भी है, दो बोली है, एक एक्स्ट्रा ही रखना, जितनी बोली गई है उसमें से एक एक्स्ट्रा ही रखना, ये मेरी ओर से आप सबको सजेशन है, ये चीज डाल लेना, ठीक है। दूसरी चीज, अब आपको मैं दिखाता हूं आपका ओ एम आर शीट कैसी दिखती है। मे बी आप में से कुछ ऐसे स्टूडेंट होंगे जो फर्स्ट टाइम देख रहे होंगे और कईयों ने बड़ी बार एक्सपीरियंस किया भी होगा। तो प्रॉपरली मैं इधर आपके सामने ना ओ एम आर शीट ले आया हूं, आपको इधर बताने वाला हूं किस तरह से। उधर पैनिक नहीं होना सबसे पहले, उधर इसी तरह की आपकी ओ एम आर शीट होगी, ठीक है। ये दो पार्ट्स मैंने डिवाइड कर दिया हुआ है ताकि आपको समझा सकूं। डिट्टो इसी तरह की क्या पता आपको तो मिले। इधर आपको मेंशन भी है how to correct method, आपका करेक्ट मेथड क्या होता है, कैसे आपने इसको मार्क करना होता है। ये देखो आपने पूरा का पूरा मार्क करना है। जैसे इसका आंसर सी था तो हमने क्या करना है, पूरा का पूरा इसको ब्लैक से मार्क कर दिया। उसके बाद ये रॉन्ग मेथड है, हमें अगर कोई स्टूडेंट इधर टिक मार के आएगा ये आपका चेक इवेल्युएट नहीं होगा। आपको मैं बता दूं, अगर आपने इसको टिक मार दिया या आपने आधा सर्कल किया या आपने इसको ऐसे क्रॉस मार दिया तो ये आपका क्वेश्चन इवेल्युएट नहीं होता। आपने क्या करना है, जो आपका आंसर है उसको पूरा का पूरा मार्क करना होता है। उसके बाद आप देख सकते हो इधर रोल नंबर है, इधर आपने पहले रोल नंबर अपना मेंशन करना है जो आपका उधर एडमिट कार्ड में मेंशन होगा। फिर इसको इधर block, for example roll number है, ऐसे लेता हूं one two three four five six seven eight, for example ये रोल नंबर है, ये आपका वन हो गया, फिर ये आपका टू हो गया, ये आपका थ्री हो गया, ये आपका फोर हो गया, ये आपका फाइव हो गया। इसी तरह से ये सारे सारे आपने मार्क कर लेना। उसके बाद क्या पता ये आपको ना मिले सीट नंबर, उधर ये ऑप्शन ना हो। उसके बाद इधर क्वेश्चन बुकलेट नंबर होगा, आपकी क्वेश्चन बुकलेट पे होगा, उधर आपको सारे बता देंगे, गाइडेंस आपको प्रोवाइड कर दी जाएगी। तो इसको भी सेम एज it is आपने फिल करना है और मोस्ट इंपॉर्टेंट इसका ध्यान रखना, ठीक है। आपको मैं बता रहा हूं ये चीज गलत मत करना। क्वेश्चन बुकलेट सीरीज, आपको ए मिला है, बी मिला है, सी मिला है, डी मिला है। आपको अगर ए मिला है इधर आप ए लिख देना और इधर ए को सर्कल भी कर देना। क्लियर है गाइस? अब बात करते हैं आगे, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये आपके होंगे इधर क्वेश्चंस, ठीक है। अब देखो गाइस, आपको पता है आपके पास ना 120 समय, 120 मिनट का समय। अब एक और चीज यार, अभी एक एग्जाम हुआ था उसमें 100 मिनट एट the end mention किए हुए थे, तो इस चीज को एग्जाम से पहले चेक कर लेना कहीं 100 मिनट या 120 तो नहीं लिखा हुआ, तो उस हिसाब से अपने टाइम को ना थोड़ा कैलकुलेटिव बना लेना कि 100 मिनट अगर दे रहे हैं, मेरे हिसाब से तो 120 ही होना चाहिए, 120 मिनट ही होने चाहिए, तो उस हिसाब से आप आगे बढ़ना। क्लियर है गाइस? अब बात करते हैं आपके पास है 120 मिनट, 120 मिनट में हमने करना है सर 120 क्वेश्चन। अब हर एक स्टूडेंट की अलग अलग स्ट्रेटेजी होती है, वो ट्राई करता है कि सबसे पहले अपने आंसर्स वो that is your question paper पे करते हैं, या कोई कोई इधर भी कर लेते हैं। अब जो मैं आपको चीज बताने वाला हूं ना वो ध्यान से सुनना। For example guys, first question है, उसका ना आंसर है सी ऑप्शन, मैंने इसको सी मार्क कर दिया। जी सर, इसको क्या कर दिया मैंने, सी मार्क कर दिया, ठीक है। ब्लैक ही लेता हूं, आपको थोड़ी सी फीलिंग आए एग्जाम जैसी, तो इसको मैंने सर, इसको मैंने सी मार्क कर दिया। सर सेकंड का आंसर मुझे पता है, इसका आंसर है डी, सर मैंने ना इसका डी ऑप्शन कर दिया। सर थर्ड का ऑप्शन है मुझे नहीं पता, सर थर्ड वाला मैंने कहीं पढ़ा ही नहीं, अब क्या करूं सर, थर्ड को स्किप करना है ना, तो अब आपका फोर्थ पे जाना है, ठीक है। अब फोर्थ का आंसर है guys that is A option, आपने फोर्थ में ना ए कर दिया। अब यही चीज मैं आपको सिखाना चाहता हूं, इस चीज को ध्यान में रखना, ये जो क्वेश्चन नंबर थर्ड आपने स्किप किया है इसको स्किप जरूर करना। गलती क्या लगती है सर, फोर्थ का आंसर ए था, आपने गलती से क्या मार्क कर दिया, थर्ड का ए कर दिया, और आगे वाली पूरी की पूरी सीरीज गलत हो जाएगी, आगे पूरी की पूरी सीरीज गलत हो जाएगी। तो ये जो स्किप वाला पोर्शन है, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल मुझे ना आंसर 16 का नहीं पता, फिर से रिपीट कर रहा हूं, मुझे 16 का आंसर नहीं पता सर, 17 का आंसर ए है, मैंने ना 70, गलती से 16 में ए कर दिया। सर 18 का आंसर, अब ना आगे सीरीज देखना गलत होती रहेगी जितनी देर मुझे पता नहीं चलेगा। सर 18 का आंसर सी है, मैंने 17 का सी कर दिया, एक स्टेप ऊपर मैंने मार्क कर दिया। सर 18 का मुझे आंसर नहीं पता, फिर मैंने 19 का सर डी था तो मैंने ये मार्क कर दिया। कुछ इस तरह से गलती हो जाती है, तो इस गलती को ध्यान में रखना। जो क्वेश्चन आपने स्किप किया है ना, इस चीज का ध्यान रखना जिसको आप स्किप कर रहे हो, यही ओएमआर में सबसे बड़ी गलती क्रिएट करता है। क्लियर है गाइस? ठीक है, ये सजेशन मोस्ट इंपॉर्टेंट।
अब दूसरी चीज, दूसरी क्या तीसरी चीज ही आएगी, आपने मेन चीज है आज का दिन ना आराम से कूल माइंडेडली बैठो, अपने घर वालों के साथ सिंपली बातें करो, आ, कुछ भी आपने करना है फोन शोन चलाओ। आज का मैं कह सकता हूँ आज आप कर सकते हो। आज अपने ऊपर ज्यादा स्ट्रेस नहीं देना। आज मैं कहूंगा आज यूट्यूब ना खोलना ही मत, आज ना यूट्यूब खोलना ही मत, इस वीडियो के बाद, इस वीडियो के लिए खोल लो तो यूट्यूब खोलना ही मत। उधर क्या होगा आपके सामने ना कोई सजेशन आ जाएगी यार हाँ VLW का ये है वो है, उस तरह की थंबनेल्स होंगे वगैरह वगैरह। आप उसको ओपन करोगे, ओपन करोगे दैट उन्होंने कुछ पढ़ा दिया ऐसा वैसा, यार ये तो मैंने पढ़ा ही नहीं है। और पूरा का पूरा दिन आज का और कल का आपका इसी में वेस्ट हो जाएगा, यार ये तो नहीं आ जाएगा, यार ये मैंने पढ़ा ही नहीं है, ये तो नहीं आएगा। अब जितना पढ़ना है पढ़ चुके हो, जितनी तैयारी होनी थी हो चुकी है। आज के दिन किसी भी चीज पे, चाहे मैं कहूंगा तो करंट अफेयर्स को भी देखने की जरूरत नहीं। जितना पढ़ा है भगवान पे विश्वास रखो अपने, जिनको आप मानते हो उनके ऊपर अपना फेथ रखिए, यकीन मानिए कल का एग्जाम आपका बेस्ट हो, बिलीव मी। इस चीज के आप जाइए, स्ट्रेस फ्री जाइए, ठीक है। अपने घर वालों के साथ आज बैठिए, अच्छा खासा हंसी मजाक कीजिए, कोई एक्स्ट्रा मतलब आपने वो नहीं है कि किसी के साथ बुरा करना है, डैट लड़ाई भी करनी है, वो भी नहीं, स्ट्रेस फ्री बैठिए आराम से, ठीक है। कोई वेब सीरीज देखनी है आज, वेब सीरीज भी देख लो, खासकर इंग्लिश वाली देख लेना कोई वेब सीरीज, नीचे सब सब टाइटल्स इसके आ रहे हो, क्या पता कोई नया वर्ड मिल जाए, ठीक है। तो वो सब टाइटल से आपको कुछ इंग्लिश भी में भी इंप्रूवमेंट हो सकती है। तो गाइस यही आपको कहूंगा, पहली चीज अभी के अभी सारी अरेंजमेंट्स करके रखो, जो जो आपको एडमिट कार्ड चाहिए, फोटोज आपको चाहिए, आपका जो पेन चाहिए, इन सब की अरेंजमेंट्स अभी के अभी करके रखो। दूसरी चीज जो मैंने अभी आपको suggestion the, how to fill your OMR sheet. Third चीज, आज का दिन स्ट्रेस फ्री होना चाहिए, आज का दिन स्ट्रेस फ्री होना चाहिए, प्रॉपरली शांत माइंड, रात को नींद पूरी करो। मैं तो कहूंगा ऐसे कोई सोता तो नहीं है, कल आज रात को ना 10 या 11 बजे तक सो जाना, ये सबको सजेशन है। आराम से सो, सुबह आराम से उठो, आपका आप खुद ना अपने में डेट फ्रेश फील करोगे। सुबह उठ के एक, अगर आपके पास टाइम होगा ना सुबह, मैं कहूंगा सुबह अगर आपके पास टाइम होगा तो सुबह ना एक बारी ना थोड़ा योगा भी कर लेना, सजेशन है अगर आपके पास टाइम है सुबह, कईयों के सेंटर थोड़े दूर होंगे, मे बी वो जल्दी निकल जाए, कहीं तो मे बी दूसरी डिस्ट्रिक्ट में रहने भी चले गए तो उनके लिए मेरी ओर से सजेशन है, आप थोड़ा सा टाइम निकाल के सुबह ना थोड़ा सा योगा भी कर लेना। आपका फ्रेश प्रॉपरली जो माइंड है वो फ्रेश हो जाएगा और आपका एग्ज़ाम बेस्ट एंड बेस्ट जाएगा पूरी लाइफ का, मैं यकीन मानिए। एंड में आप सभी मैसेज होंगे, जी सर, ये जो सजेशन आपने दी थी ना, ये बहुत ज़्यादा काम है। ठीक है गाइस तो देखो यार, जाने से पहले आप सबको ना मेरी ओर से ऑल the best अपना बेस्ट दीजिए। Have a good faith in your God बाकी चीज़ जो मैंने आपको हर वीडियो में बोलता हूँ, आपके थ्री राउंड्स होने चाहिए। Three round sir round number one हमारा कहता है, जो हमें हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन पता है, उनको मार्क करो। जो नब्बे परसेंट भी पता है, उसको मार्क भी नहीं करना कि उसमें मुझे डाउट है। राउंड नंबर वन में जब आपके क्वेश्चंस निकल गए, राउंड नंबर टू में आ जाओ। सर, राउंड नंबर टू में जो मुझे डाउट है फिफ्टी फिफ्टी, जो मुझे फिफ्टी फिफ्टी डाउट है, उसमें आ जाओ। अब उसको मार्क करो। सर, अब ना मेरे एटी नाइनटी क्वेश्चंस हो चुके हैं। अब मेरे कितने हो चुके हैं सर? एटी नाइनटी क्वेश्चंस मैंने दो राउंड्स में कवर कर लिए। सर, दो राउंड्स में मेरे एटी नाइनटी कवर हो चुके हैं। अब आपने उधर राउंड थर्ड के लिए ना एनालाइज करना है पहले। राउंड थर्ड के लिए आप सबने एनालाइज करना है कि एग्ज़ाम एक्चुअल में इजी आया है या डिफ़िकल्ट आया है या मॉडरेट आया है। ये चीज़ आपने एनालाइज करनी है। देखो, अगर तो आपको लग रहा है डिफ़िकल्ट है कट ऑफ़, आपको तो खुद पता चल जाएगा, जो प्रॉपरली प्रिपेयर्ड स्टूडेंट्स हैं उनको खुद ही पता चलेगा क्या लेवल है, क्या कंपटीशन चल रहा है पिछले डेढ़ साल से। उनको खुद ही पता चल जाएगा कट ऑफ़ सर नब्बे जाएगा, सौ जाएगा। तो उसके अकॉर्डिंग थर्ड राउंड में आप थोड़ा सा रिस्क लेकर, रिस्क है तो इश्क है, ये मैं कहूँगा, तो थोड़ा सा रिस्क लेना पड़ता है एग्ज़ाम में, तो आप एक्स्ट्रा अटेम्प्ट कर लेना, ठीक है। ये रिस्क लेना पड़ता है। फॉर एग्ज़ाम्पल आपके अटेम्प्ट ही सत्तर हो रहे हैं, अब आपको पता है सत्तर में तो मेरा नाम आएगा नहीं, ऐसे भी नहीं आएगा, तो थोड़ा सा रिस्क लेके क्या पता एक परसेंट चांस बन जाए, समझ रहे हो बात? क्या पता सत्तर तो मेरे ठीक है सर, अब आगे सर कुछ नहीं पता, तो एक रिस्क लोगे सत्तर में तो मेरा नाम आना ही नहीं है, आप तो पहले ही आउट हो गए हो। लेकिन सर अगर थोड़ा सा रिस्क ले लो, क्या पता एक परसेंट चांस बन जाए, तो उधर रिस्क लेना बन जाता है, उधर रिस्क लेना लाजमी है, क्या पता उधर आपका लक मैटर कर सकता। तो ये चीज ध्यान में रखना। बाकी good luck, all the best, अपना बेस्ट दे के आना, घबराना मत। कल का एग्जाम बेस्ट होगा, दस दिसंबर आपको याद रहेगी, यकीन मानना आप में से बड़े ज्यादा इधर से बाहर निकलेंगे, इस एग्जाम को पास आउट करेंगे, फिर आगे बात करेंगे जो नेक्स्ट एग्जाम की, ठीक है। तो आज कहते रहते हैं गुड लक, कल मिलते हैं डिस्कशन के साथ, ठीक है।